नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं अच्छे होंगे। मेरा नाम है सनोज कुमार, Umang Study में आप सभी का स्वागत है। आपको जैसा पता है फ्रेंड, ग्रुप डी और एनटीपीसी को लेकर के जो प्रोटेस्ट हुए थे, तो कल शाम से ही न्यूज़ में ये खबरें चलने लगी थी कि पटना के कुछ और टीचर्स के साथ खान सर के ऊपर एफआईआर हुए हैं, जिसका अभी अभी एक लेटेस्ट Update आ रहा है। तो सारी जानकारी आपको डिटेल में मालूम चल जाएगी। उससे पहले अभी तक यदि आपने Umang Study YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा रेलवे भर्ती की हर पल की Update के लिए। ओके, ये आपके सामने वो स्क्रीनशॉट है फ्रेंड, लगभग ये तीन मिनट सोलह सेकंड के आसपास का वीडियो है। इस वीडियो को मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में साथ ही कमेंट सेक्शन में भी इस वीडियो को मैं लिंक पिन कर दूंगा। एबीपी न्यूज़ के द्वारा ये वीडियो डाला गया है लगभग एक घंटा पहले, जिसको कि लगभग पैंतालीस हज़ार लोगों ने देखा है। इस वीडियो में एक्चुअली जो भी एबीपी न्यूज़ के पत्रकार थे, उन्होंने जो पटना के डीएम सर थे उनसे सवाल किया था कि ये जो पूरी घटना है इसका Update क्या है। तो इन्होंने डीएम सर ने स्पष्ट रूप से कहा कि पुलिस का जो मेनली जो इन्वेस्टिगेशन का जो मेन सोर्स है वो सोशल मीडिया है, और जो आप लोगों का मतलब कि आंदोलन हुआ था उस दिन जो है कि कुछ विद्यार्थियों को, लगभग चार विद्यार्थी के आसपास, उसकी एफआईआर कॉपी भी मैं अभी दिखाऊंगा। ये आप देख सकते हैं, बिहार तक जो यूट्यूब चैनल है उसके द्वारा आ, कल रात में ही शेयर किया गया था। आप देख सकते हैं ब्रेकिंग न्यूज़, आरआरबी एनटीपीसी मामले में खान सर समेत अन्य दर्जन कोचिंग संचालकों पर हुआ एफआईआर दर्ज। तो डीएम सर के द्वारा भी यही बात, बात बताया गया कि टोटल जो है सो कि छः टीचर्स का नाम सामने आया है, जिसमें Khan sir, S K Jha sir, Naveen sir, Amarnath sir, Gagan Pratap sir, Gopal Verma sir, ठीक है, तथा बाजार समिति के विभिन्न कोचिंग संस्थानों के संचालकों द्वारा, मतलब ये जो स्टेटमेंट है, ये मतलब जो भी स्टूडेंट्स थे, यहाँ देखिए सारे स्टूडेंट्स का नाम है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और यहाँ पे फोर्थ। ओके, तो ये जो बात यहाँ पे लिखी गई है वही बात डीएम सर ने भी बताया कि सामान्य जनजीवन और विधि व्यवस्था को कायम रखने हेतु जनहित में काफ़ी मशक्कतों के बाद अपने सहकर्मियों के सहयोग से उनमें से कुछ छात्रों को हिरासत में लेते हुए पूछताछ किया गया, तो उन्होंने अपना नाम फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, ठीक है, उसके बाद बताया। ओके, पूछताछ के क्रम में हिरासत में लिए गए व्यक्तियों ने बताया कि हम लोगों को यहाँ पर आने के लिए ये छः टीचर्स का जो मैंने आपको नाम बताया। उसके बाद इस कॉपी में और भी क्या चीज़ें लिखी हुई है वो भी हम लोग देख लेते हैं। थाना में थानाध्यक्ष के रूप में पदस्थापित हुए हैं। आज दिनांक 24 जनवरी 2022 को दूरभाष के द्वारा और सोशल मीडिया में तेज़ी से फैल रहे वीडियो या ऑडियो के द्वारा यह जानकारी मिली कि एनटीपीसी रेलवे बोर्ड के रिजल्ट में घोटाला का आरोप लगाते हुए विधि में बाधा उत्पन्न करने हेतु अलग-अलग जगह में काफ़ी संख्या में छात्र राजेंद्र नगर टर्मिनल एवं उसके सामने की सड़क पर जमा हो रहे हैं। वरीय पदाधिकारियों और रेलवे के पदाधिकारियों के द्वारा बताया गया कि कुछ छात्र जिन्हें स्पेशल सोशल मीडिया के द्वारा चिन्हित किया जा सकता है, वे लोग राजेंद्र नगर टर्मिनल और स्टेशन के बाहर सड़क पर नाजायज मजमा बनाकर दंगा फसाद और तोड़फोड़ करते हुए अपने साथियों के साथ राजेंद्र नगर स्टेशन के अंदर जाकर प्लेटफॉर्म पर हल्ला गुल्ला कर रहे हैं और यात्रियों एवं रेलवे की सामान्य गतिविधि को बाधित कर रहे हैं। इस संबंध में वरीय पदाधिकारियों के साथ राजेंद्र नगर टर्मिनल के सामने मुख्य सड़क पर पहुंचे तो पाया कि छात्रों का हुजूम नाजायज मजमा बनाकर सड़क पर हल्ला गुल्ला कर रहे हैं और सड़क पर चलने वाले आम आदमी के साथ मारपीट कर रहे हैं, जिससे अफरा तफरी की स्थिति उत्पन्न हो गई और यातायात बाधित हो गया। उन लोगों में से कुछ लोगों के हाथों में बड़े बड़े पत्थर थे, जिनसे वे लोग सड़क पर चल रहे यात्रियों को भयभीत कर रहे थे। वे लोग अपने अवैध मांगों को बार बार मौखिक रूप से चिल्ला चिल्ला कर रखने लगे कि हमको हमारे टीचर का समर्थन प्राप्त है और हम लोग उनके मार्गदर्शन पर यह काम कर रहे हैं। जब तक परीक्षा नए सिरे से दोबारा नहीं होगी, तब तक यह आंदोलन चलता रहेगा। उन सबों को हटाने का आग्रह कई बार किया, लेकिन वे लोग हम लोगों के साथ भी धक्का मुक्की करने लगे। छात्रों ने नाजायज मजमा बनाकर घंटों तक तोड़फोड़ करते हुए यातायात को प्रभावित किया और सरकारी कार्य में बाधा पहुंचाया। उन लोगों ने सड़क किनारे फुटपाथ पर स्थित ठेला वालों, खोमचा वालों और गुमटी वाले छोटे दुकानदारों के दुकानों में तोड़फोड़ भी किया, जिससे स्थिति नियंत्रण के बाहर होने लगी। उनमें से कुछ छात्रों का एक हुजूम स्टेशन के अंदर जाकर रेल के एक बोगी में भी आग लगा दिया, जिसके संबंध में जीआरपी पटना द्वारा आवश्यक कार्रवाई की जा रही है। तो ये तो एफआईआर से संबंधित पूरी अपडेट हुई फ्रेंड। और एक बात मैं आप सभी स्टूडेंट्स को स्पष्ट कर देना चाहता हूं फ्रेंड, खान सर भी लगातार आप सभी स्टूडेंट्स से बार बार रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि ऑलरेडी आप सभी को तीन हफ्तों का टाइम दिया गया है अपना रिप्रेजेंटेशन को दर्ज करने के लिए। साथ ही रेलवे के द्वारा एक कमेटी भी बना दिया गया है जो कि अपना रिपोर्ट चार मार्च तक सौंपेगी। आप सभी स्टूडेंट शांति व्यवस्था को बनाए रखें और आंदोलन करने का ये कहीं से भी मतलब नहीं होता है कि आप लोग जो कि तोड़ फोड़ करें, हिंसात्मक तरीका अपनाएं, क्योंकि खान सर ने भी बार बार कहा है यदि आप लोग हिंसात्मक तरीका अपनाते हैं तो आपका जो आंदोलन है वो कमज़ोर होता है और कमज़ोर ही नहीं होता है बल्कि जो है सो कि भविष्य में कोई आपके साथ खड़ा हो या ना हो, ये भी उन शिक्षकों को सोचने पर मजबूर कर देता है। और दूसरी सबसे जो खतरनाक चीज़ है सोशल मीडिया पर, आपको फर्जी खबरों से बिल्कुल भी दूर रहना है। कहीं ना कहीं आप सभी स्टूडेंट्स डिजिटल ज़माने के स्टूडेंट्स हैं और आपको ना चाहते हुए भी ये जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी और आपको सही खबरों और फर्जी खबरों के बीच डिफ्रेंशिएट करना होगा। और जो भी फर्जी खबरें हैं, ये जब तक हम सब मिल करके fake news के खिलाफ आंदोलन स्टार्ट नहीं करेंगे, जब तक fake news को हम लोग रिपोर्ट नहीं करेंगे, तब तक हमारी भावनाओं के साथ खिलवाड़ होता रहेगा। ओके, इसलिए आप सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है कि आपको जो भी खबरें जो कि आपको लगता है कि ये वेरीफाइड नहीं है, तो वैसे खबरों को जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके, जितना जल्दी से जल्दी हो सके और जितना अपने ज़्यादा से ज़्यादा साथियों से हो सके, सभी लोग मिलकर उन फर्जी खबरों को रिपोर्ट करें, ताकि स्टूडेंट्स की भावनाओं के साथ कोई खेलने के बारे में तो दूर, इसके बारे में कोई कभी सोच भी ना सके। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।